किसान भाइयों नमस्कार, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल में दशरथ धाकड़। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे जब मूंगफली की फसल 40 से 50 दिन की अवस्था में होती है तो हमें उसमें कौन से खाद का प्रयोग करना चाहिए जिससे हमारी मूंगफली की फसल में फल फूलों का विकास अच्छी तरह से हो और पौधे के अंदर ज़्यादा मूंगफली बने। इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे तीन खाद बताने वाला हूँ जिनका प्रयोग आपको मूंगफली की फसल में करना है, जिससे आमतौर पर मूंगफली के उत्पादन में वृद्धि होगी, मूंगफली हरी भरी बनी रहेगी और आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। जो किसान हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में जो घंटी है उसे ज़रूर दबाएँ ताकि आपको हमारी हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। किसान भाइयों, जब मूंगफली 40 से 50 दिन की स्टेज में आती है तब मूंगफली में पीलापन नज़र आता है, यानी कि अत्यधिक बारिश या पानी भराव या कुछ अन्य कारणों से मूंगफली में पीलापन आता है, पूरा खेत पीला पड़ जाता है। तो जब मूंगफली 40 से 50 दिन की स्टेज में आती है, इस समय आपको सल्फर बेंटोनाइट 90% दानेदार का प्रयोग करना है। किसान भाइयों, सल्फर के प्रयोग से मूंगफली में पीलापन दूर होगा, पौधा हरा भरा बना रहेगा और अच्छी तरह से वानस्पतिक विकास करेगा। तो आप सल्फर 5 से 8 किलोग्राम सल्फर दानेदार का प्रयोग मूंगफली में कर सकते हैं। इसके अलावा पौधे की जड़ों में जो फल बनता है, यानी कि मूंगफली जो ज़मीन के अंदर बनती है, उसके विकास के लिए आपको अपनी मूंगफली में सूक्ष्म पोषक तत्व यानी कि माइक्रोन्यूट्रिएंट्स खाद का प्रयोग करना है, जिससे खाद जड़ों तक पहुंच सके और हमारी जो मूंगफली है उसकी संख्या में वृद्धि कर सके। तो सूक्ष्म पोषक तत्व के रूप में आपको इफ्को की सागरिका या पीआई के बायोविटा का 5 से 8 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से उपयोग करना है, जिसमें मुख्य रूप से कई प्रकार के सूक्ष्म पोषक तत्व आपकी फसल को मिल जाएंगे, जिससे जो मूंगफली बनती है उसकी संख्या में वृद्धि होगी, पौधा हरा भरा बना रहेगा, फल अच्छी तरह से विकास करेगा। तो आपको सूक्ष्म पोषक तत्व खादों की पूर्ति के लिए सागरिका या बायोविटा का प्रयोग करना है। इसके अलावा 40 से 50 दिन की स्टेज में मूंगफली में फूल से फल बनना शुरू हो जाते हैं। इस समय आप NPK 0 52 34 का स्प्रे अपनी फसल में कर सकते हैं, जिसकी मदद से आपकी फसल में फास्फोरस और पोटेशियम की पूर्ति हो जाएगी, जो कि आपके फल निर्माण में मदद करेंगे और फल की संख्या बढ़ाने का काम करेंगे, क्योंकि इसमें फास्फोरस और पोटास दोनों एक साथ आपकी फसल को मिलेंगे, जिससे फसल को दोहरा फायदा मिलेगा। ये एक सस्ता वाटर सोल्यूबल खाद है और इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है।
इन खादों के अलावा जब मूंगफली 40 से 50 दिन की स्टेज में होती है, इस समय आप अपनी फसल में यूरिया का प्रयोग भी कर सकते हैं। किसान भाइयों, 50 दिन के बाद आपको यूरिया नहीं देना है। अगर आपकी फसल कमज़ोर है, उसका विकास रुक चुका है, पीलापन ज़्यादा आ रहा है या खेत में पानी का भराव हो रहा है, तो 15 से 20 केजी प्रति एकड़ की दर से आप मूंगफली में यूरिया का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे आपकी फसल की जो ग्रोथ रुकती है वो ग्रोथ भी बढ़ जाएगी और जो पीलापन आता है वो काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाएगा। तो आप इन खादों का प्रयोग मूंगफली में 40 से 50 दिन के बीच में कर सकते हैं। इनसे आपके उत्पादन में काफ़ी वृद्धि होगी। किसान भाइयों, अगर आपकी फसल में किसी भी चीज़ की कमी है तो ही आप इन खादों का प्रयोग करें, वरना व्यर्थ में अपने खर्च को ना बढ़ाएँ। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।